वो नाक कहाँ बा नाक? नाक उहे ह। और तार बाल कहाँ बा बाल? हाँ आ तार कान कहाँ बा? अच्छा तार आँख कहाँ बा आँख? हाँ आ दांत कहाँ बा बाबू के? दांत इ त जीभ ह।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? अभी यहाँ पाँच बज रहा है, टाइम पाँच पाँच बज के दस मिनट हो रहा है और मैं बर्तन धो के रख दी थी लंच करने के बाद तो उसी को मैं सेट कर देती हूँ। टोकरी पूरा भर गया था तो मैं शाम में अक्सर मैं बर्तन फिर सेट करती हूँ और पूरे दिन से एक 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 निकल निकल के पूरा भर जाता है टोकरी तो उसको मैं शाम में पूरा सेट कर देती हूँ बर्तन को। और अभी ना मेरी गुड़िया रानी पढ़ाई कर रही है और बाबू खेल रहा है बालकोनी में तो मैं सोची कि चलो मैं अपना काम भी कर लेती हूँ। और बर्तन वगैरह सेट करने के बाद ना मैं अपना सब्ज़ी वगैरह कट कर लूँगी। और मैं आज सब्ज़ी शिमला मिर्च को ही बनाऊँगी। और यहाँ पर एक शिमला मिर्च, दो आलू, दो से तीन आलू ली हूँ, दो टमाटर ली हूँ, उसको मैं कट कर लूँगी। और हम लोग के लिए छोटा फैमिली है, बच्चे इतने सब्ज़ी खाते नहीं हैं तो एक शिमला मिर्च काफ़ी हो जाता है। और ये जो शिमला मिर्च है ना, बड़ा भी था और बाबू बालकोनी में खेल रहा था और हमें देखा तो वो दौड़ के आ गया और वो मोबाइल भी देखता है तो उसको लगता है कि मेरे पापा हैं उसमें तो पापा पापा अपना चालू रहता है और कभी कभी तो आप लोग सुने भी होंगे। तो वही बाबू के साथ मैं बात भी कर रही थी और अपना सब्ज़ी भी कट कर रही थी। तो मेरी गुड़िया रानी वहाँ पढ़ाई कर रही थी तो बीच बीच में उसको भी देखना पड़ रहा था। तो वो आ भी गई थी, मटक मटक के उधर से आ रही थी। तो फिर मैं उसको, मैं बोली कि पढ़ाई हो गया तो बोली हाँ पढ़ाई हो गया है। तो अभी उसको प्यास लगा है तो अपना पानी पी रही है, मैं अपना इधर सब्ज़ी कट कर रही हूँ। और ये दोनों से बात करते करते समय पता नहीं चलता है। और अभी यहाँ पर साढ़े पाँच हो रहा है और बाबू को भी मैं बोल रही थी कि आप जाओ, बाहर जाओ तो वो नहीं जा रहा था और अपने हाथ से जितना भी सब कुछ पकड़ में आता है वो नीचे फैला देता है। तो मैं झट से कचरा वगैरह उठाकर डस्टबिन के डब्बे में डालकर फिर यहाँ पर मैं कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी थी और ये गर्म हो गया था तो मैं रिफाइन ऑयल, आजकल मेरे घर में सरसों ऑयल ख़त्म हो गया है, रिफाइन ऑयल ही है। तो वो डालकर फिर जीरा डाली थोड़ा सा चटकने के लिए और लहसुन का छोटे छोटे टुकड़े करके डाल दी और प्याज डाल दी। और ज़्यादातर मैं ना ऐसी सब्ज़ी बनाती हूँ जो लहसुन का कभी कभी मतलब कूट लेती हूँ, नहीं तो छोटे छोटे टुकड़े में करके डाल देती हूँ। और यहाँ पर मैं आलू भी डाल दी हूँ, आलू थोड़ा बहुत भून भी गया है मेरा तो फिर इसमें मैं शिमला मिर्च ऐड कर ली हूँ और शिमला मिर्च करके मैं चला चला कर भून लूँगी इससे।
और ना चला चला कर भूनते रहने पर तो शिमला मिर्च भी कुरकुरा ऐसा रहता है। तो फिर मैं थोड़ी देर के लिए ढक दी कि सीन जाएगा जल्दी। और ढकने के बाद ना मैं दो टमाटर ली थी, उसको मैं कट करने लगी। क्योंकि ना बाबू उस समय कट नहीं करने दिया था तो मैं हटा कर रख दी थी, उसके पकड़ में ना आए। तो अभी वो चला गया था तो फिर मैं टमाटो कट करने लगी थी और वो दीदी के साथ खेलने लगा था। तो यहाँ पर मैं चेक कर रही थी तो मेरा लगभग भून गया है सब्ज़ी। तो फिर इसमें मैं नमक ऐड की हूँ। नमक ऐड करके मैं चला दूँगी इसको और यहाँ पर मैं ना टमाटो भी ऐड कर दूँगी और टमाटो को भी ऐड करके मैं चला लूँगी अच्छे से। और टमाटर पानी भी छोड़ता है तो इसलिए मैं टमाटो के ऐड करके अच्छे से चलाने के बाद ना इस पर मसाला ऐड कर लेती हूँ कि जो टमाटो के पानी रहता है तो उसी के साथ सब्ज़ी भी, मसाला भी सब भुन जाएगा। और ज़्यादातर हम ऐसी सब्ज़ी बनाते हैं। कभी कभी ऐसे बनाते हैं कि जो प्याज, आलू, टमाटो, लहसुन जो भी होता है पहले भून लेते हैं और सब्ज़ी वगैरह बाद में डालते हैं। तो हम ज़्यादातर ऐसे ही बनाते हैं और क्या इसमें क्या है, सब्ज़ी अच्छी खासा भुन जाती है और ढक ढक के भूनते हैं तो मसाले भी या टमाटो भी भुन जाता है। ऐसे भी बनाते हैं और ऐसे भी बनाते हैं, जैसे मन करता है मेरे घर में वो बनता है उसी तरह मैं बनाती हूँ। ज़्यादातर मेरे घर में ऐसे ही बनता है। तो मैं अपना जिस तरह बनाती हूँ उसी तरह आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं आटा गूँथने आ गई थी और सब्ज़ी भुन गया था तो उसमें पानी डाली थी और पानी डालने के बाद फिर मैं आटा गूँथ ली थी। और आटा गूँथने के बाद ना मैं अपने लिए चाय बना रही थी। बीच में थोड़ा सा चाय बनाई थी, मेरी फ्रेंड्स I थी तो उसके लिए तो मैं नहीं पीती उस समय। और उसी पेन में थोड़ा देर ही पहले आई थी तो फिर उसको मैं दी थी चाय और मैं उसी पेन में अपने लिए अभी बना ली चाय और मैं चाय पी लूँगी। अभी चाय वगैरह पीने के बाद दो घंटा बाद मैं अभी किचन में आई हूँ और काफ़ी अंधेरा हो गया है तो मैं अभी यहाँ पर रोटी बना लूँगी और मेरे बच्चे भी खेल रही है यहीं पर, बाबू भी आ गया और पतिदेव भी आ गए थे तो मैं रोटी बना रही हूँ यहाँ और रोटी इसी तरह मैं सेक लेती हूँ और बाबू को देखिए कि अपना पूरा अपना शैतानी उसका चालू है, जो रोटी धरने के लिए नीचे प्लेट रखी हूँ, उसमें कपड़ा बिछाकर उसको ना निकाल कर सोच रहा है कि नीचे रख दूँ तो फिर मैं उसको गैस चूल्हा पर रख दी थी। और इसी तरह होता है बच्चे के साथ तो अब क्या करेंगे, बाकी तो अच्छा भी लगता है और टाइम भी पास हो जाता है। बिल्कुल ये लोग नहीं रहते तो टाइम पास करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और हमारा बिल्कुल यहाँ पर, जहाँ पर मैं रहती हूँ, यहाँ Hindi वाले लोग बहुत कम हैं तो मैं किसी से बात भी नहीं हो पाता है तो मैं बिल्कुल अकेली पड़ जाती हूँ। जब तक पतिदेव रहते हैं, बच्चे हैं तो बच्चे से भी तो कितना बात करेंगे। तो बेटी थोड़ी है मेरी जो बात कर लेगी, बाबू तो अभी उतना समझदार है नहीं तो मैं बिल्कुल बोर हो जाती हूँ और लगता है कि सर में दर्द होने लगे। कोई रहता ही नहीं है, किसी से बात भी नहीं करना है, अकेले रहना है तो हो ही जाएगा ना।
और तो अभी तो हम लोग दो तीन महीना हुआ गाँव से आए, नहीं तो डेढ़ दो बरिस हो जाता है गाँव भी गए हुए तो अभी तो हम लोग आए हैं। तो अभी मेरा रोटी वगैरह सब बन गया है। तो अब मैं सब्ज़ी वगैरह का जो कढ़ाई वगैरह था तो फिर मैं सोची मांज भी देती हूँ, उसको किचन भी साफ़ कर देती हूँ। तो अभी मैं किचन वगैरह भी साफ़ कर लूँगी साथ के साथ ही। और मेरा चूल्हा जो था ना, वो थोड़ा गर्म था तो फिर मैं सोची कि चलो नीचे से ज़रा क्लीन कर लेती हूँ, थोड़ा ठहर कर आ, मैं चूल्हे को अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और यहाँ पर मैं किचन अच्छे से मैं पोंछ ली हूँ और उसके बाद ये छोटे से कटोरी में ना जो रात में हम खाना बनाते हैं, उसमें से थोड़ा सा रोटी सब्ज़ी जो भी खाना बनता है घर में उसमें रखते हैं और ये एक लोटा पानी अपने रख देती हूँ किचन में और किचन में पानी रखना बहुत अच्छा होता है और सब करने के बाद आज पतिदेव बहुत लेट किए से आए थे तो फिर मैं अपना बिस्तर भी सेट करने लगी। वो अपना उधर मोबाइल देख रहे थे तो मैं सोची चलो अपना बिस्तर भी सेट कर लेती हूँ और बच्चे के घर में दो से तीन बार कितनों भी करो, वो बेड इधर उधर कर ही देते हैं तो फिर सोते समय एक बार झाड़ कर बिछाना पड़ता है और मैं अपनी वीडियो के यहीं करती हूँ एंड पसंद आया होगा तो लाइक, सब्सक्राइब।
कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो कैसा लगा। Thank you.